Hello friends, तो आपके पास भी पड़ा होगा ऐसा ख़राब speaker, तो इससे हम एक मस्त जुगाड़ बनाने वाले हैं जो कि आपके बहुत काम आएगा। तो सबसे पहले हमें इस speaker से magnet को रिमूव कर देना है। तो आप देख सकते हो कि बहुत ही आपको आराम से इसे निकालना है, magnet को टूटने नहीं देना है। तो अच्छे से मैं इसे निकाल लेता हूँ। इसके दोनों साइड पर जो प्लेट लगे हुए हैं इन्हें भी हमें निकाल देना है। तो यहाँ पर हमने इसे निकाल दिया है। अभी हमें एक प्लास्टिक कंटेनर चाहिए जो कि इस magnet का साइज़ का ही आप देख सकते हो ये प्लास्टिक कंटेनर, तो इसका हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। उसके बाद हम एक छोटा सा पीवीसी शीट का पीस ले लेंगे। आप यहाँ पर किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हो। इसके बीच में हमें एक होल बना देना है कटर की हेल्प से। फ्रेंड्स, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पर आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम एक ख़राब स्केच पेन का यूज़ करेंगे। इसके निप को हमें निकाल लेना है और इस होल के अंदर हमें इसे फिक्स करना है। तो फ्रेंड्स, कुछ इस प्रकार से सोल्डरिंग आयरन की हेल्प से इस स्केच पेन को मेल्ट कर देना है इस पीवीसी शीट पर। आप देख सकते हो कि बहुत मजबूती के साथ ये यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। तो आप देख सकते हो कि कुछ इस प्रकार से इसे बनाने के बाद इसके अंदर हमें magnet को फिक्स करना है। तो इसे सेंटर में लगाने के बाद फेविक्विक की हेल्प से हम इसे फिक्स कर देते हैं। फिक्स करने के बाद अभी हमें इस कंटेनर के अंदर इस magnet को कुछ इस प्रकार से रखना है। तो इस कंटेनर का जो कैप है इसे हमें ऊपर होल करना है। इस स्केच पेन को हमें यहाँ से बाहर निकालना है। तो होल करने के बाद आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से स्केच पेन हमारा यहाँ से बाहर आया है। तो यहाँ पर हम एक और पीवीसी शीट का यूज़ करेंगे, छोटा सा पीस लेंगे उसका, और जो एंड कैप होती है स्केच पेन की इसका भी हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। जो एंड कैप है स्केच पेन की इसके बीच में हमें होल करना है और इसी प्रकार से इस पीवीसी शीट के पीस पर भी हमें होल करना है। अभी इन दोनों को फिक्स करना है तो यहाँ पर मैं स्क्रू का यूज़ करके इन दोनों को फिक्स करूँगा ताकि ये मजबूती से बने रहे। यहाँ पर अगर हम सुपर ग्लू का यूज़ करेंगे तो वो बहुत मजबूत नहीं बनेगा। तो इस प्रकार से दोनों साइड पर मैंने होल करने के बाद स्क्रू की हेल्प से हमें इसे टाइट कर देना है। तो इतना करने के बाद अभी हमें सोल्डरिंग आयरन की हेल्प से जो हमने पीवीसी शीट का पीस लिया था इसके दोनों साइड को हमें थोड़ा हीट करके दोनों साइड से हमें थोड़ा थोड़ा फोल्ड करना है। तो फोल्ड करने के बाद कुछ इस प्रकार से दिखेगा। अभी हम इसे स्केच पेन के ऊपर की साइड पर फिक्स करेंगे। तो आप देख सकते हो कि फिक्स करने के बाद ये ऐसे खींचने पर अप डाउन हो रहा है, इसका ही हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो जो हमारा कंटेनर है इसके बॉटम साइड पर हमें एक प्लेट को लगाना है। आप किसी भी चीज़ का यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, बट आपको थोड़ा सा बड़ा लेना है इस कंटेनर के साइज़ के अकॉर्डिंग। तो इसे हम फिक्स कर देते हैं यहाँ पर सुपर ग्लू की हेल्प से। और चिपकाने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा जो जुगाड़ है वो बनकर रेडी हो चुका है। यह हमारे बहुत काम आ सकता है। तो फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि जब भी हम टीन कनस्तर के शीट का कटिंग करते हैं तो उस समय पर छोटे-छोटे पार्टिकल कट होकर गिर जाते हैं, या फिर जब भी हम लोहे पर ड्रिल करते हैं तो उस समय पर भी लोहे के छोटे-छोटे पार्टिकल्स निकल आते हैं।
तो वो हमारे हाथों में भी लग सकते हैं या फिर पैरों में भी लग सकते हैं, तो वो बहुत डेंजरस है। तो इससे बचने के लिए मैंने इसे बनाया है। आप इसका यूज़ करके, अभी मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा इसका यूज़ कैसे होगा। आप देख सकते हो कि इस magnet की हेल्प से हमने इसे कलेक्ट कर लिया है और कलेक्ट करने के बाद आप इसे डस्टबिन में बहुत ही आसानी से डाल सकते हो। यहाँ पर आपको लगने के कोई भी चांसेस नहीं होंगे। आप लोहे के नेल्स या फिर स्क्रू किसी को भी कलेक्ट कर सकते हो बहुत ही आसानी से। अगर आप हाथों से कलेक्ट करते रहोगे तो बहुत टाइम जाएगा, अगर आप इसका यूज़ करोगे तो जल्दी से आपका काम भी हो जाएगा। तो ये जुगाड़ आपको कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए मुझे, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए।